आप सभी को मेरा नमस्कार। sainik school e counselling के फर्स्ट राउंड का रिजल्ट आज आने की डेट है, यानी 6 अप्रैल को। वैसे पिछले कुछ दिनों से साइट जो है सो अंडर मेंटेनेंस है, ओपन नहीं हो रही है साइट, और अभी जब तक हम ये वीडियो बना रहे हैं तब तक वही कंडीशन है, अंडर मेंटेनेंस है। तो देखना होगा कि आज रिजल्ट आ भी पाता है या नहीं, क्योंकि फर्स्ट राउंड के चॉइस फिलिंग के टाइम आप लोगों ने देखा होगा कि डेट्स कितनी बार एक्सटेंड हुई थी। तो यदि साइट में कुछ दिक्कत होती है या दिक्कत रही तो हो सकता है कि जो रिजल्ट आने की आज की डेट है ये भी कुछ दिनों के लिए आगे बढ़ जाए, लेकिन अच्छा होगा यदि रिजल्ट आ जाए तो सारे पेरेंट्स के लिए खुशी की बात होगी। रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद मैक्सिमम तीन ऑप्शन हम लोगों को सामने में दिखाई देंगे, वो होगा एक्सेप्ट का, रिकंसीडर का और एग्जिट का। इन तीनों के बारे में जो भी इम्पोर्टेंट बात है, किसमें क्या प्लस है, किसको माइन, किसमें क्या माइनस है, ये सारी चीज़ें आपको हम शॉर्ट में बतला दे रहे हैं, क्योंकि पिछली बार लास्ट ईयर कुछ जानकारी कम होने की वजह से बहुत सारे पेरेंट्स से कुछ गलतियां हो गई और काफ़ी महंगी पड़ी वो गलतियां उन लोगों को। तो आप लोगों के पास यदि जानकारी रहेगी तो आप लोग अपना डिसीजन काफ़ी अच्छे से ले पाएंगे। जिन भी बच्चों को फर्स्ट राउंड में सीट अलॉट होगी उनको तीनों ऑप्शन दिखाई देगा, एक्सेप्ट का भी, रिकंसीडर का भी और एग्जिट का भी। एक्सेप्ट के बारे में यदि सबसे पहले हम बात करें तो आपको जो सीट अलॉट हुई है, जो आपने चॉइस फिलिंग में दी थी, उन्हीं में से किसी एक में सीट अलॉट होगी। यदि सीट अलॉट हुई है और आप सेटिस्फाइड हैं कि हमको इसी में एडमिशन ले लेना है, तो आप एक्सेप्ट बटन का यूज़ करेंगे। एक्सेप्ट बटन का यूज़ करने के बाद जो एडमिशन का फर्दर प्रोसेस है उसमें आप आगे जाएंगे। आपको बतलाया जाएगा कि किस डेट को, किस टाइम पर और कहाँ आपका मेडिकल होगा। मेडिकल के साथ साथ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है और फी, और उसके बाद फ़ी आपको सबमिट करना होगा, फिर आपका एडमिशन हो जाएगा। इन प्रोसेस में कहीं भी यदि कोई दिक्कत आती है और किसी भी रीज़न से यदि आपका एडमिशन उस स्कूल में नहीं हो पाता है तो वापस से फिर आप e counselling के आगे किसी भी राउंड में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। कहने का मतलब कि एक बार आपने एक्सेप्ट किया तो एक्सेप्ट के साथ साथ आप एग्जिट भी हो गए e counselling के प्रोसेस से। अब जो होना है आपने जिस स्कूल को एक्सेप्ट किया है उसी में होगा, या तो एडमिशन होगा या नहीं होगा। आप फिर वापस आके e counselling में आगे के राउंड्स में चॉइस फिलिंग करके जो भी एडमिशन का प्रोसेस है उसमें आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। इसके बाद हम लोग बात करते हैं एग्जिट के बारे में, रिकंसिडर के बारे में लास्ट में बात करेंगे। एग्जिट के बारे में दो चीज़ हम बतला देना चाहते हैं। सबसे पहली बात कि ये नॉर्मल एग्जिट जो हम लोग कंप्यूटर पे देखते हैं, यूज़ करते हैं, वैसा ये एग्जिट नहीं है। इसको आप लोग ज़रा ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि पिछले बार बहुत सारे पेरेंट्स ने एग्जिट बटन पर क्लिक कर दिया और वो फंस गए बाद में बहुत बुरी तरह से। कुछ का तो ठीक हुआ, कुछ का ठीक नहीं ही हो सका। यहाँ पर जो एग्जिट बटन है ना, ये उस पेज से या जो विंडो खुला हुआ है उससे एग्जिट होने का ऑप्शन नहीं है। यहाँ पर जो एग्जिट दिया हुआ है वो है e counselling के बारे में। यदि आप एग्जिट पर क्लिक कर रहे हैं, इसका सीधा सा मतलब है कि आपका कहना है कि अब ये जो एडमिशन का प्रोसेस है sainik school में इस साल, हम इस पूरे प्रोसेस से ही बाहर हो रहे हैं। आप एक्सेप्ट ना करें, रिकंसिडर ना करें, आप सीधे एग्जिट पे यदि क्लिक करते हैं तो इसका सीधा सा मतलब है कि हम एडमिशन के प्रोसेस में इंटरेस्टेड नहीं हैं, हमको एडमिशन नहीं लेना है, सीट मिली हो या नहीं मिली हो, और हमको आगे के राउंड्स में भी नहीं जाना है, हम इस प्रोसेस से ही एग्जिट होते हैं। तो इसका सीधा सा मतलब है कि आपकी जो जर्नी है sainik school में एडमिशन की इस साल की, वो जर्नी आपकी ख़त्म हो जाएगी। इसलिए एग्जिट बटन पर क्लिक करने से पहले आप निश्चित रूप से ज़रा ध्यान दे लेंगे इस पर। एग्जिट को लेकर एक और बात हम बतला देना चाहते हैं आप लोगों को कि यदि आप किसी भी ऑप्शन पर क्लिक नहीं करते हैं, जैसे आपको सीट अलॉट हुई है, आपके सामने एक्सेप्ट, रिकंसिडर और एग्जिट तीनों बटन दिख रहा है, यदि आप किसी पर भी क्लिक नहीं करते हैं जब तक कि एक्सेप्ट करने का जो दो तीन दिन का टाइम दिया जाएगा उसमें आप कोई भी अपना रिस्पॉन्स नहीं उसमें सबमिट करते हैं, तो सिस्टम बाय डिफ़ॉल्ट आपको एग्जिट मान लेगा। आप ये नहीं सोचेंगे कि आप अगले राउंड में चले जाएंगे। अगले राउंड में आप एक ही, एक ही कंडीशन में जाएंगे कि आपको कोई सीट अलॉट नहीं हुई है, आपको कोई भी सीट अलॉट नहीं हुई और आपने कोई उस पर यदि एग्जिट बटन दिखाई देता है और आपने एग्जिट नहीं किया है उसको, तो आप जा सकते हैं। लेकिन यदि आपको सीट अलॉट हुई है और आपने ना ही एक्सेप्ट किया है और ना ही रिकंसिडर किया है, तो सिस्टम बाय डिफ़ॉल्ट आपको एग्जिट मान लेगा। और एग्जिट का वही मतलब हुआ कि हम अब इस एडमिशन प्रोसेस में कुछ भी जो है इंटरेस्ट नहीं है, अब हम इसमें आगे आगे नहीं बढ़ना चाहते हैं। तो एग्जिट को लेकर ये दो बातें थी, इसको याद रखिएगा कि आप नॉर्मल उसको एग्जिट ना करें। एग्जिट करने का मतलब हो गया कि ये नहीं कि ये विंडो बंद हो जाएगा, आप e counselling के प्रोसेस से ही बाहर हो जाएंगे। दूसरी बात कि यदि आप कोई भी Sainik School आपको अलॉट हुआ है, किसी स्कूल में सीट मिली है और आपने ना ही एक्सेप्ट किया है और ना ही रिकंसिडर किया है, तो आप बाय डिफ़ॉल्ट सिस्टम के द्वारा एग्जिट मान लिए जाएंगे और फिर आप e counselling के फर्दर जो राउंड्स होंगे आगे के उसमें पार्टिसिपेट भी नहीं कर पाएंगे। अब आते हैं हम लोग रिकंसिडर ऑप्शन पे। ये जो ऑप्शन है ना, ये बड़ा हम इसको डेंजरस ऑप्शन बोलते हैं, और ख़ासकर उन पेरेंट्स के लिए जो मीडियोकर मार्क्स हैं, जिस, जिस वैसे मार्क्स जहाँ पर ना ही श्योर हो सकते हैं कि एडमिशन हो जाए और ना ही हम ये श्योर हो सकते हैं कि इस नंबर पर तो एडमिशन नहीं ही होगा। उन पेरेंट्स के लिए ये जो रिकंसिडर का ऑप्शन है ना, ये बड़ा मुश्किल भरा होता है कि रिकंसिडर करें या ना करें। तो इसके बारे में हम आप लोगों को कहना चाहेंगे कि रिकंसिडर करने से पहले निश्चित रूप से बहुत बार सोच लीजिए। अब हम एक ही लाइन में तो सीधा सजेस्ट नहीं कर सकते हैं क्योंकि पेरेंट्स लाखों हैं, अब उन सबों की कंडीशन अलग-अलग है। अब उन सब अलग-अलग कंडीशंस के लिए हम एक ही सजेशन दे दें ये बिल्कुल भी उचित नहीं है। इसलिए जो भी आपकी कंडीशन है आप उसको अच्छे से एनालाइज करके तभी रिकंसिडर करें। यदि आपको सीट अलॉट हुई है, आप उसको छोड़कर आगे जाना चाहते हैं तभी रिकंसिडर करें। रिकंसिडर के बारे में जो सबसे पहला हम पॉइंट आप लोगों को बतलाना चाहेंगे वो ये है कि बहुत सारे पेरेंट्स को ऐसा लगता है कि हमें तो सीट इस स्कूल में मिल ही गई है, हम रिकंसीडर करके एक दो राउंड में और देख लेते हैं, हम जिसमें चाहते हैं यदि उसमें सीट मिल गई तो सो गुड सो नाइस, यदि नहीं मिला तो वापस आकर हमें जो इस राउंड में सीट मिल रही है हम उसी में एडमिशन ले लेंगे। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। रिकंसीडर का मतलब है कि हमें सबसे पहला मतलब उसका यही है कि हमें जो सीट मिली है इस राउंड में या फर्दर जो भी राउंड्स आगे होगा, किसी एक राउंड में हमें जो सीट मिली है हम उस सीट को सरेंडर कर रहे हैं, छोड़ रहे हैं और उसको छोड़ कर हम अगले राउंड में जा रहे हैं। आप जो सीट छोड़ेंगे वो सीट वैकेंट रहेगी और वही वैकेंसी नेक्स्ट राउंड में आगे जो राउंड्स होंगी उस राउंड में वो वैकेंसी जाएगी। जो बच्चे मेडिकल में रिजेक्ट हो जाएंगे या डॉक्यूमेंटेशन में रिजेक्ट हो जाएंगे उनके लिए भी, उनको लेकर भी जो सीट वैकेंट होगी, यही सारी सीट्स जो हैं सो नेक्स्ट राउंड में वैकेंट होती हैं और वही सीट दिखलाई देती है। तो आप लोग ये बिल्कुल ना सोचें कि रिकंसीडर करके आगे देखते हैं, यदि सीट हम जिस स्कूल में चाहते हैं इसमें मिल गया तो ठीक है, और नहीं तो फिर वापस आके ये जो हमें मिला है इसी को हम क्लेम करके इसमें एडमिशन ले लेंगे। तो ऐसा नहीं होने को है। रिकंसीडर का मतलब है कि सरेंडर द सीट, आपको जो सीट मिली है हमने उसको छोड़ा और उसको छोड़ कर हम आगे के राउंड में जा रहे हैं। यहाँ पर सबसे बड़ी दिक्कत आती है तब जब मार्क्स का डिफरेंस काफ़ी कम रहता है। जैसे आपको ए sainik school में सीट मिली है और आपको चाहिए बी में, बी में आपने अपनी कैटेगरी का जो कट ऑफ देखा है वो आपके मार्क्स से बस थोड़ा सा ही ज़्यादा है, दो तीन चार पाँच इतना ही ज़्यादा है। आप ये उम्मीद करते हैं कि अगले राउंड में या एक दो राउंड बाद हो सकता है कि कट ऑफ कहीं हमारे बच्चे के मार्क्स के आसपास आ जाए। तो ये सोचने में जितना आसान लगता है ना, एक्चुअल में ऐसा होता नहीं है, क्योंकि चार पाँच मार्क्स के अंदर में आप बिलीव नहीं करेंगे कि सैकड़ों बच्चे आते हैं, हज़ार भी हो सकते हैं। और इस बार तो हमारे सामने ऑल इंडिया मेरिट लिस्ट भी नहीं है जो हम देख कर ये देख लें कि हमारे बच्चे, मतलब हमारे स्टेट के कितने बच्चे या बच्चियां जो भी हैं वो हमसे ऊपर हैं और कहाँ तक एडमिशन हुआ है और उनके और हमारे बीच में अभी कितने बच्चे बचे हुए हैं। यदि अदर स्टेट का केस है तो दिक्कत और है। और अगले राउंड में जैसे जैसे राउंड्स आगे बढ़ते हैं ना, सीट्स कम ही होती जाती हैं, तो आपको किसी भी स्कूल में जो सीट मिलने की प्रोबेबिलिटी है वो बाय डिफ़ॉल्ट कम होती जाती है। तो रिकंसीडर में निश्चित रूप से एक रिस्क जो है वो बहुत बड़ा होता है। तो आप लोग ये कम नंबर का अंतर देख के ये कभी ना सोचें कि एक दो राउंड के बाद जो है सो हमारा कट ऑफ आ ही जाएगा, हमारे कट ऑफ जो आएगा वो हमारे मार्क्स के आसपास होगा तो हमारा एडमिशन उसमें हो जाएगा। हम ये बिल्कुल भी नहीं कहते हैं कि वेट करने से आपको फल नहीं मिलेगा। पिछले साल बहुत सारे पेरेंट्स ने वेट किया, उन्होंने रिकंसिडर किया, लेकिन उसमें बहुत कम पेरेंट्स को जिस रीजन से उन्होंने रिकंसिडर किया था वो स्कूल मिल पाया, मैक्सिमम को नहीं ही मिला। जो मिला था वो तो उन्होंने छोड़ ही दिया था, और आगे भी उनका जो जिसमें ये सीट मिलने की उनकी इच्छा थी, उसमें उनको सीट नहीं मिली। तो हमारा ये एकदम स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन है आपसे कि रिकंसीडर करने से पहले सही में 101 बार सोच लें। जो भी आपकी कंडीशन है वो आप ही बेहतर जानते हैं, उसको अच्छे से एनालाइज करके ही आप रिकंसीडर करें, क्योंकि जैसे आप रिकंसीडर करेंगे इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है कि रिस्क काफ़ी बड़ा होगा। हाँ, कुछ बच्चों के मार्क्स यदि बहुत ज़्यादा हैं, जैसे एक पेरेंट्स हमारी बातचीत होती है, 282 नंबर्स हैं, क्लास 6 की बात कर रहे हैं। एग्जामिनेशन में जब फॉर्म उन्होंने भरा था, होम स्टेट दिया था अपना, अब नंबर जब थोड़ा एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा अच्छे आ गए हैं तो उनकी इच्छा है कि घोड़ा खाल मिल जाए, ऑब्वियस उनको मिल जाएगा। तो ऐसे पेरेंट्स के सामने में रिस्क जो है वो बहुत कम है, लेकिन रिवार्ड उनके सामने बहुत अच्छा है। उनको पूरी चांस है कि उनको जो घोड़ा खाल है वो मिल जाएगा, क्योंकि उनके स्टेट्स की एक भी सीट अगले राउंड के लिए नहीं बचेगी। ऐसा होने की प्रोबेबिलिटी बहुत कम है, कम से कम यदि एक सीट भी बचेगी तो 282 मार्क्स पर उनको सीट उसमें मिल जाएगी। तो इस कंडीशन में आप देख सकते हैं कि रिस्क जो है वो काफ़ी कम है, लेकिन रिवार्ड जो है वो काफ़ी बड़ा है। यदि ऐसा है तो ठीक है, आप रिकंसिडर कीजिए, लेकिन ऐसा उन्हीं बच्चों के साथ होगा जिनके मार्क्स काफ़ी अच्छे हैं, 275 समथिंग लाइक दैट इस तरह से हैं, तो वो रिस्क ले सकते हैं। अब उसमें भी सर्टेनिटी नहीं है, वैसे अभी तक ऐसा हुआ नहीं है कि अगले राउंड के लिए एक भी सीट या दो भी सीट ना बचे, लेकिन होने के लिए कुछ भी हो सकता है। तो आप, और यदि नंबर कम है तो आप ये ध्यान रखिएगा कि आपका रिस्क बहुत बड़ा हो जाएगा और जो सीट मिल रही है बाद में उसमें भी सीट मिलने की जो संभावना है पूरी ख़त्म हो जाएगी, और मालूम चला कि कहीं मिल रहा था वहाँ भी एडमिशन नहीं हुआ, और फाइनली जहाँ चाहते थे वहाँ भी नहीं हुआ, तो खाली हाथ रहना पड़ेगा आप लोगों को। इसलिए मेरा कहना होगा कि रिकंसीडर करने से पहले एक बार ज़रूर सोच लें। इच्छा मन में होती है कि हमें ये स्कूल मिल जाए, वो स्कूल मिल जाए, लेकिन यदि sainik school में एडमिशन लेना ही है तो अपने कंडीशन को थोड़ा सा देखकर जो सीट मिली है, यदि आप उससे सेटिस्फाइड हैं, मैक्सिमम एफर्ट कीजिए, मैक्सिमम कोशिश कीजिए। यदि थोड़ी बहुत दिक्कतें आती भी हैं तो उसको यदि आप इग्नोर कर सकते हैं तो उसको इग्नोर कीजिए, और जो सीट मिली है उसको आप लेकर सेटिस्फाइड हों और उसमें एडमिशन प्रोसेस में आप आगे बढ़िए। अभी तक फ़िलहाल यही इन्फॉर्मेशन है, यही कुछ आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देनी थी। अ, कुछ और भी क्वेरी आपको होगी तो आप लोग इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं, हम सबका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे।